बच्चो आज हम पढ़ेंगे कप्षा नववी के इंगलिश विशे के ब्रिज कोर्स की यूनिट 13 की एक्टिविटी 7 जो की आपकी बुक के पेज नमबर 93 पर है न बच्चो तरानो पेज नमबर पर यह एक्टिविटी 7 है जिसे हम आज पढ़ेंगे और इसके पहले की सारे एक्टिविटी हम कर चुके हैं यदि आपने वो नहीं देखी हो तो हमारी प्लेइलिस्ट में जाकर आप देख सकते हो और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए तता नाइन्थ के मैट्स के और सामाजिक विज्ञान के सारे वीडियो देखने के लिए और important question देखने के जिससे के आपको वीडियो की notification तुरंत मिल जाए तो चलो बच्चों शुरू करते हैं activity 7, read the following passage, in 2006 Mark English from New Zealand climbed the tallest mountain of the world, the Mount Everest, 2006 में Mark English, ये एक नाम है बच्चों है न, Mark English जो एक व्यक्ती थे, from New Zealand, जो की New Zealand के थे, climb the tallest mountain of the world, विश्व के, वर्ड मतला विश्व है न, विश्व, ठीक है विश्व, विश्व के tallest mountain, उचे परवत, विश्व के सबसे उचे परवत, कौन सा है, Mount Everest पे चड़ाई करी, तो 2006 में Mark English नाम के जो व्यक्ती थे, New Zealand के, उन्होंने विश्व के सबसे उचे परवत, Mount Everest पे चड़ाई करी, है न, first line का यह अर्थ हो रहा है, what, what was special about it, इसमें क्या विश्व था, है न, यदि Mark English ने विश्व के सबसे उचे परवत, Mount Everest पे चड़ाई करी, तो इसमें क्या विश्व था, what was special about it, every year, many people climb Everest, प्रत्येक साल, कई लोग Everest पर चड़ते हैं, but this story is different, लेकिन उनकी कहानी जो है वो अलग है, English does not have both the legs, English जो थे, उनके दोनों पेर नहीं थे, he became the first man, without both the legs, to reach the top of the Mount Everest, he became the first man, वो पहले व्यक्ती थे, without both the legs, बिना दोनों पेरों के, to reach the top of the Mount Everest, Mount Everest के टोप पर पहुचने वाले हैं, तो यहां तक हमें यह बताया गया है, कि 2006 में Mark English जो New Zealand के थे, उन्होंने विश्व के सबसे उचे परवत Mount Everest पर चड़ाई करी थी, What was special about it? इसमें क्या विशेश था? Every year, many people climb Everest, प्रतिक साल कई लोग Everest पर चड़ते हैं, लेकिन उनकी जो कहानी वो अलग थी, English does not have both the legs, उनके दोनों पेर नहीं थे, और वो पहले व्यक्ती थे, जो बिना दोनों पेरों के अवरेस्ट पर उन्होंने चड़ाई की थी, ठीक है बच्चो, English lost his legs early, English ने अपने पर जल्दी खो दिये थे, पहले ही खो दिये थे, He was working as a mountain guide in New Zealand, वे mountain guide के रूप में न्यूजिलेंड में काम करते थे हैं, क्यों क्यों न्यूजिलेंड देश के थे, mountain guide मतलब परवत पर चड़ने वालों के लिए जो guide होते हैं, परवता रोही क के रूप में काम करते थे, He was caught in a snowstorm, snowstorm है ना, बरफिले तूफान में, snowstorm मतला बच्चो है, बरफिला तूफान, ठीक है, बरफिला तूफान, ठीक है, He was caught in a snowstorm, वे एक बरफिले तूफान में घिर गए थे, English survived, but both his legs had to be cut off, वो English जो है, वो तो जीवी, survive अतलब जीवित हो, जीवित रहे, लेकिन, but, लेकिन, both दोनो, his legs, दोनो उनके पर, had to be cut off, काटने पड़े, है ना, English survived, but, both his legs had to be cut off, English जो है, वो तो जीवित रहा गए, बज गए, लेकिन, उनके दोनों पर, कट गए, English climbed Everest with artificial limbs, especially made for climbing, अब English ने, जो थे, climbed Everest, Everest पर चड़ाई करी, with artificial limbs, artificial मतलब, क्रत्रीम, artificial मतलब क्या होता, बच्चो, क्रत्रीम, limbs मतलब अंग, क्रत्रीम अंग, है ना, बच्चो, क्रत्रीम अंग, especially made for climbing, especially, जो किसके लिए बने, climbing के लिए, चड़ाई के लिए, ठीके, परवतार हो ही, जो चड़ाई करते हैं, पहाड़ों पर, उस चड़ाई के लिए, special, जो क्रत्रीम अंग के रुप में, जो पेर बने, उनके सहारे, उन्होंने, चड़ाई करी थी, ना, इस, climbed Everest with artificial limbs, especially made for climbing, he joined a small list of climbers, उन्होंने, climbers, चड़ने वालों की एक छोटी समू में, को जोइन करा था, है ना, कैसे, एक छोटे समू को जोइन करा था, जो परवतार हो ही थे, है ना, चड़ना चाहते थे, जो माउंट अवरेस्ट पर, including a blind American, जिसमें कौन-कौन थे, देखो, including a blind American, जिसमें एक अंधा अमेरिकी है ना, एक अंधा अमेरिकी, and a sherpa, without both hands, और एक sherpa, जिसके दोनों हाथ नहीं थे, both मतलब दोनों, hands मतलब हाथ, without मतलब बिना, एक sherpa थे, जिनके दोनों हाथ नहीं थे, who overcame this ability to climb the Everest, जो अपनी योग्यता या जो कमी थी, उससे उभर कर Everest पर चड़ने आये थे, English is also a professional sky guide, English जो है professional, जो है sky guide भी है, है ना, पेशेवर, sky guide है वो, also मतलब भी है ना, and a cyclist, और वो एक cyclist, cycle चलाने वाले भी है, he won a silver medal in the 2000 Paralympic Games in Sydney, he won, won मतलब जीता, a silver medal है ना, in the 2000 Paralympic Games, Paralympic Games होते बच्चों, जो की 2000 में Sydney में हुए थे है ना, Sydney में जो games हुए थे Paralympic, उनमें उन्होंने silver medal जीता था, he also, he also helps other people with disabilities, वो दूसरे लोगों की मदद भी करते हैं, जो की, जिन में कुछ disabilities है, है ना, उनकी वो मदद भी करते हैं, ठीक है, तो यह हमने New Zealand के जो Mark English है, उनके बारे में पूरा paragraph था, हमने इसको पढ़ लिया, हमें समझ भी आ गया है, अब हम नीचे का करेंगे, answer the following questions, Which country does English belong to, है ना, जो English थे, वो किस देश से belong करते थे, तो क्या लिखेंगे, है ना, इसका उत्तर लिखेंगे, English I-N-G-L-I-S belongs to B-E-L-O-N-G के साथ S लगेगा, बच्चों, डस था इसमें इसलिए, यहां डस हटे का तो, वर्ब के साथ A-C-I-E-S लगना है, English belong to New Zealand, है ना, New, Z-E-A-L-A-N-D New Zealand, ठीक है, English belong to New Zealand, अगला प्रेशन है, What was special about English achievement, है ना, English के achievement में क्या विशेश था, है ना, तो हम यहां क्या लिखेंगे, बच्चों, He, he, he was the, he was the first man, he was the first man without, without both the, both the legs, to reach the top of the Mount Everest, उसका एंसर है बच्चों, He was the first man without both the legs, to reach the top of the Mount Everest, वह पहले व्यक्ति थे, जो बिना दोनों पेरों के, यहना, बिना दोनों पेरों के, Mount Everest के top पर पहुचे थे, ठीक, अब दूसरा है, how did he lost his legs, उन्होंने अपने पेर केसे खोए, तो इसका उत्तर आएगा बच्चों, He lost his legs, he lost his legs in snowstorm, ठीक है, how did he lost his legs, तो यहाँ पे did हटेगा, तो जब एंसर लिखेंगे तो, यहाँ पे बर्ब का second form आएगा, second form आएगा है ना, He lost his legs in snowstorm, बर्फिले तूफान में उन्होंने अपने पेर खोए थे, what did he use to climb the Everest, एवरेस्ट पर चड़ाई के लिए उन्होंने क्या यूस किया था, तो इसका उत्तर आएगा, He used artificial, artificial, He used artificial limbs, especially, especially made for, especially made for, और अब नीचे लिख देते हो ना, c-l-i-m-b-i-n-g, climbing, He used artificial limbs, उन्होंने क्रत्री अंग का प्रियोग किया था, especially made for climbing, जो कि especially climbing चड़ाई के लिए बनाए गए थे, ठीके बच्चों, तो यह हमारी activity 7 पूरी हो चुकी है,